आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत Video Solution पाओ डाउनलोड नाओ हेलो फ्रेंट्स हमारा पास कॉश्चन है आउट ओफ रेड एंड ब्लू फ्रेंज वेट्स विल बी मैक्सिमम फॉर विच कलर सुप्रेंज फ्रेंज विट्स क्या होती है पहले यह समल लेते है अगर हम वाइडी इसी सेट अप की बात करें तो हमें पर दो स्लिट्स होती है इस वन और एस टू जो किसी एस मोनो क्रोमेटिक सोर से इल्यूमिनेट होती है अब सिलेट्स को इल्यूमिनेट कर दिया तो इन से आने वाली लाइट वेज स्क्रीन पर इंटर पर करती है और इंटर प्रेंस पैटर्न मांक्समों किसके केने होगे औरिंट्स के सिलेट है क्या फ्रेंज बिक्रिंट डिशेंस दो कंजाटि ते पर इंट बेंड्स ये 2 कंजाटिटिव राइट बैंड्स के बीचे बीचका ङका कि वोपल पार्ष बैंड इस इसन अट और तरदक चल्टिभी था और थरभर दो उसे सा बिखल आदाइए कि वितूएं जागे जागेिटिव भ्राइट और डाक पंस तेस से distance between second bright और third bright यह distance between first dark और second dark ठीक है friends अब इसको हम बीटा से denote करते हैं और friends तो इसका formula होता है वो होता है lambda capital D over small d तो यहाँ सामें clearly दिख रहे हैं कि जो fringe width है वो directly proportional है lambda के, lambda यानि wavelength जिससे हमने यह दोनो slits को illuminate किया है so friends directly proportional है wavelength के, wavelength कि जिसके, जिस source से हमने इंको illuminate के इससे आने वाली light की wavelength के जिससे हमने इन दोनो slits को illuminate के so friends हमें पते है कि lambda जो wavelength है red light की maximum होती है wavelength is maximum for red color so lambda red is greater than lambda blue क्योंकि जो fringe width है वो directly proportional होती है lambda के इसलिए जो beta red है वो भी greater होगा beta blue so जो fringe width है maximum होगी red color के लिए so friends hope it helps thanks for watching classics to 12 से लेके need IIT जेही means और advance के लेवल तक 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट्स का भर हो सा आज ही डाउनलोड करे डाउटने टाप या whatsapp कीजे अपने डाउट्स 8444 पर है है झाल झाल